युवा तो अखिलेश जी और राहुल जी की तरफ देख रहे हैं। अखिलेश जी कह रहे हैं कि राहुल भैया एक लाख देंगे, खटाखट आएगा बैंक खाते में।
एक लाख हमसे खुद ही ले ले, हम खुद ही उनको एक लाख रुपए देंगे। हम लोग इतना खुद सक्षम है कि एक लाख उनको खुद दे सकते हैं।
हाँ? वो तो कह रहे हैं मोदी जी नौकरी नहीं दे पाए युवाओं को।
मोदी जितनी नौकरी दिए हैं, बहुत नौकरी दिए हैं, कभी पढ़ेंगे तभी तो नौकरी पाएंगे।
पढ़ेंगे तभी तो नौकरी पाएंगे।
उनने क्या दिया? बस अपने घर परिवार वालों को नौकरी दिए हैं और किसको दिए हैं बताइए आप लोग।
हाँ?
वही लोग बताएं कि कितनी नौकरी दी है। अपने परिवार के अलावा किसी को आज तक नौकरी नहीं दी है। मोदी जी ने बहुत नौकरी दिया है, बहुत लोग यार, बहुत लोग खुश हैं, इसलिए हम लोग चार सौ पार लाएंगे मोदी जी के लिए, चार सौ पार।
चार सौ पार क्या?
गठबंधन चार तारीख को टूट के बिखर जाएगा और ये शहजादे जो है विदेश निकल जाएंगे चार तारीख को।
हाँ, शहजादे।
हाँ, दोनों शहजादे, एक लखनऊ के शहजादे, एक दिल्ली के शहजादे, दोनों लोग चार तारीख को रिजल्ट आने के बाद विदेश निकल जाएंगे।
हाँ, कहाँ?
तो।
हाँ बिल्कुल सुरक्षा मिले, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन है और सब कुछ जनता को यही सबसे बड़ी चीज़ तो यही होनी चाहिए। रोटी कमाता है वो डरता रहता Atiq ahmed ना आ जाए मंगवा ले, फोन ना आ जाए कहीं से। अब इसकी कोई चिंता नहीं बची। जितने माफिया थे पहली सरकार में वेंटिलेटर पर गए और दूसरी सरकार में ऊपर चले गए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Headlines India. मेरा नाम है विनोद शर्मा। आखिरकार उत्तर प्रदेश में क्या होना है और देश में क्या होना है? चार चरण के चुनाव हो चुके हैं और तीन चरण अब बाकी हैं, लेकिन जनता का मन क्या है, मन टटोलने निकला हूं और आप पहुंचा हूं prayagraj. वही prayagraj जहां पर Atiq ahmed का कह सकते हैं कि वर्चस्व चला करता था, लेकिन उत्तर प्रदेश में जैसे ही सरकार बदली और मुख्यमंत्री Yogi आदित्यनाथ ने कहा कि किसी की भी माफियागर्दी उत्तर प्रदेश में नहीं चलेगी, जिसको यूपी में रहना है वो प्रेम भाव से रहे और जिसको गुंडागर्दी करनी है तो कानूनी तौर पर सरकार उससे उसी भाषा में बात भी करेगी, उसी भाषा में जवाब भी देगी। लेकिन वो दो हज़ार चौबीस का चुनाव है और यही prayagraj है जहां पर Yogi आने वाले हैं, जहां पर मोदी सभा करने वाले हैं, अमित शाह सभा करने वाले हैं और इसी prayagraj के अंदर Rahul Gandhi और Akhilesh Yadav एक मंच से गरजते हुए नजर आएंगे। लेकिन जनता क्या समझ रही है, क्या सोच रही है, सीधा जनता जनार्दन से बात करेंगे। भाई साहब, किस तरीके से देखते हैं इस उत्तर प्रदेश में माफिया गर्दी के नाम से ये prayagraj इलाहाबाद जाना जाता था, लेकिन आज क्या स्थिति है? दो हज़ार चौबीस का चुनाव है, आप किस मुद्दे पर आप लोग वोट देंगे?
जी इस वक्त तो बहुत सुकून है। जब से दस सालों से BJP गवर्नमेंट आई है, यहाँ एकदम गुंडा राज बिल्कुल ही ख़त्म हो चुका है, मानिए ख़त्म हो चुका है बिल्कुल। आप समझ, इसके पहले कहीं नुक्कड़ पे भी धरना प्रदर्शन बमबाजी हो जाता था, लोग आते जाते मारे जाते थे। अब ऐसी कोई स्थिति कहीं भी सुनाई भी नहीं पड़ती है, कहीं भी नहीं सुनाई पड़ती है। इसलिए हम लोग BJP को वोट करेंगे और बहुत ज़्यादा विकास किए हैं दस साल में, क्योंकि इसके पहले कोई भी विकास दिखाई नहीं पड़ता था, आज दिख रहा है।
क्या लग रहा है चौबीस में जनता का रुख क्या है? आप लोग तो जनता जनार्दन यहाँ पर वोटर हैं, आप ही लोग यहाँ के पर, यहीं के वोटर हैं। यहाँ दो लोकसभा हैं, एक लोकसभा prayagraj भी है, एक लोकसभा कौशा फूलपुर भी है। लेकिन आप लोग क्या समझ रहे हैं इस चुनाव को लेकर?
नहीं सर, यहाँ तो विजय है।
विजय है सर, क्या कहेंगे, किस मुद्दे पर इस बार वोट दिया जाएगा चौबीस के चुनाव में?
जी, विजय है।
नहीं, हम लोग तो खुश हैं और भर प्रयास पूरा जो है मेहनत भी कर रहे हैं और जिताएंगे भी और भारी मतों से जीतेंगे।
हाँ। हाँ। अच्छा, कौन, राहुल भैया?
हाँ, हमारे सांसद जी सांसद जी विधायक प्रवीण पटेल, हाँ जीते जीते हुए हैं।
अच्छा,
हम लोग पूरी मेहनत कर रहे हैं, हाँ यहाँ से जीतेंगे।
जीते हुए हैं। हैं? अरे रैली होने वाली है अखिलेश भैया, राहुल भैया की,
अरे भाग जाएंगे, कोई काम नहीं करेगा।
कल जी सिकंदरा में।
Yogi जी की भी। हाँ?
जी,
देखेंगे वहाँ पे कितनी भीड़ लगती।
लेकिन दम नजर आएगा राहुल और अखिलेश में, दोनों एक साथ हैं।
नहीं आ, नहीं आएगा।
हैं?
आप आके देख लीजिएगा सर वहाँ।
हाँ?
जी।
क्या भाई साहब, बाबूजी आप बताइए क्या नजर आ रहा, आखिर आप लोगों का मुद्दा क्या है इस बार?
नहीं, देश हित में BJP ने जितना बढ़िया काम किया है किसी भी सरकार ने नहीं किया है, इसलिए मोदी जी ही आएंगे,
हम्म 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 अच्छा,
एकदम क्लियर है।
लेकिन जब Rahul Gandhi बात करते हैं मंच से कि मोदी जी देश हित में कहाँ काम कर रहे हैं, मोदी ने देश बेच दिया, मोदी जी ने रेल बेच दिया, भेल बेच दिया, सब कुछ मोदी जी ने बेच दिया, मैं आऊंगा तो सब चीजों को अच्छे से करूंगा और देश को एकजुट कर दूंगा।
Rahul Gandhi को कुछ भी पता नहीं है, वो एकदम लड़कपन वाली बात करते हैं, कभी कुछ बोलते हैं कभी कुछ बोलते हैं, उनका तो कोई बात का कोई वही नहीं है, विश्वास, कोई विश्वास नहीं है।
हाँ। राहुल की बातों पर विश्वास नहीं है तो प्रियंका जी की बात पर विश्वास कर लीजिए।
नहीं, प्रियंका जी राहुल से तो ठीक हैं, लेकिन विश्वास की कोई बात नहीं है, क्योंकि वो वो भी उन्हीं के सपोर्ट में लगी हुई है।
हाँ। अच्छा, उन पर विश्वास नहीं है। अच्छा, हाँ? क्या बाबा जी? जी भैया बताइए।
हाँ, प्रियंका जी को खुद विश्वास नहीं, वरना चुनाव लड़ती खड़ी होती खुद अमेठी से, रायबरेली से खड़ी होती, क्यों नहीं खड़ी हो रही हैं?
हाँ, अरे वो तो कह रहे रायबरेली से भैया जीत रहे हैं और अमेठी से के एल शर्मा जी जीत रहे हैं और अब की बार मोदी भी गए।
नहीं तो खुद भी चुनाव लड़े ना, दूसरों को लड़ा रहे, खुद भी चुनाव लड़े।
हाँ हाँ,
और जनता, हम कहते बनारस से लड़ना चाहिए मोदी जी के अगेंस्ट में।
प्रियंका गांधी को वो कह रही है अगर मैदान में उतर गई तो मोदी जी चले जाएंगे।
हाँ बिल्कुल लड़ लड़े, हाँ तो उतरे, और क्या क्या दिक्कत है, उतरे।
अच्छा, यानी prayagraj के लोग चैलेंज कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल एकदम जो है आप, तभी तो मज़ा आएगा जब आमने सामने मुकाबला बराबर होगा।
हाँ हाँ, आमने सामने मुकाबला तो आमने सामने Rahul Gandhi का और मोदी जी का हो तो रहा है।
हाँ और क्या। हाँ कहाँ हो रहा है, एक कॉन्स्टिट्यूंसी से लड़े हैं,
हाँ
एक कॉन्स्टिट्यूंसी से लड़े ना।
हाँ
अगर राहुल जी बनारस से लड़ते भाई, उनकी तरफ से अघोषित रूप से राहुल जी से प्रधानमंत्री के उम्मीदवार हैं हैं लेकिन वो जो है वहाँ से लड़े, प्रधानमंत्री के वो उससे लड़े कॉन्स्टिट्यूंसी से, और क्या।
हम्म हाँ अच्छा, तो आप लोगों को विश्वास नहीं हो रहा अभी राहुल जी पर?
नहीं बिल्कुल नहीं।
राहुल जी कह रहे हैं चार जून में मोदी गए और सत्ता बदलने वाली है।
देखिए जब इनका गठबंधन बना था, गठबंधन ही नीतीश कुमार छोड़ के चले गए, ममता जी ने अपना जो है कैंडिडेट खड़ा कर लिया, उद्धव ठाकरे अपना अलग हो लिए, अपने हिसाब से कर चलिए। ये सब यहाँ भी कितनी सीट लड़ रहे हैं, मेन तो सपा के कैंडिडेट लड़ रहे हैं, इनके कितने कैंडिडेट है Congress के।
हाँ हाँ हाँ,
तो जब इनमें आपस में ही नहीं विश्वास है तो जनता क्यों विश्वास करेगी?
देखिए यूपी में सपा और Congress का गठबंधन है। बड़ी बात है कि पिछली बार उन्नीस में बहन जी के साथ यानी कि बुआ जी के संग भतीजे का गठबंधन हुआ था और फिर अब की बार दो युवा लड़के यूपी में नजर आ रहे हैं। भाई साहब क्या लग रहा है, दो युवा अब की बार मैदान में कह रहे हैं मोदी हटाओ देश बचाओ।
ये दोनों मृतक आश्रित वाले हैं। हाँ, ये मृतक आश्रित वाले हैं ये।
मृतक आश्रित मतलब?
मतलब जैसे कि नौकरी आप पाए हैं, आप खत्म हो गए तो आपके लड़के को नौकरी मिल गई, वही मृतक आश्रित वाले हैं इसमें।
हाँ
और परिवारवाद चला रहे हैं इन लोग, और इन लोग नॉन सीरियस है, इन लोग का कहीं कोई मतलब कि विश्वास नहीं है।
हाँ। अरे भाई साहब, वो तो कह रहे हैं अब की बार विश्वास जनता कर रही है, मोदी जी हार रहे हैं।
वो तो समय बताएगा उनको कि कौन किसको विश्वास कर रहा है, और बाकी जनता जनार्दन सब कमल के फूल पे लगाएगी, बटन दबाएगी।
हाँ हाँ, कमल के फूल पे।
हाँ,
अच्छा जी भैया, देखिए युवा यहाँ पर खड़े हैं आपके पीछे, आपके लिए तो बहुत अच्छी योजना दी है राहुल भैया ने, बोला एक लाख रुपया खटाखट खटाखट आएंगे खाते में, साढ़े आठ हजार महीना।
खटाखट वापस जा रहे हैं, वो आ कहाँ रहे हैं यहाँ। अब आप ये बताइए, जो बहत्तर साल का है, साठ साल का है, वो युवा है, और हम लोग क्या हैं, युवा नहीं हैं। आप वो उनको युवा बता रहे हैं, अखिलेश जी को युवा बता रहे हैं, हम लोग युवा नहीं हैं। हम लोग के बारे में अगर सोचा जाए, उस हिसाब से काम किया जाए तो समझ में आए। आप घर जाके मिल रहे हैं, सारी पार्टियां एक होके मिलती हैं, लेकिन जब हम लोग की बारी आती है तो ये पीछे, उनकी पार्टी पीछे हो जाती है, हम नहीं जानते, उनकी पार्टी पीछे हो जाती है, हम नहीं जानते। सपा अपने को दोष देती है, Congress अपने को दोष देती है,
अरे अब तो दोनों एक साथ हैं, मोदी को हटा देंगे।
इसीलिए तो दोनों डूब रहे हैं, इसीलिए तो जा रहे हैं।
हाँ
अकेले लड़ते तब भी पता चलता, अब तो एकदम नहीं पता चलेगा कहाँ हम गए।
अच्छा, वो कह रहे कहानी गए, वो यूपी की गद्दी पर आ गए और केंद्र की गद्दी पर आ गए।
हाँ, बात यही है, ये सपना सपना ही रह जाएगा, कभी साकार होने वाला नहीं है।
अच्छा भाई साहब, क्या कहेंगे, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi जी कह रहे हैं कि माफियाओं को जैसे खत्म किया है वैसे अब माफियाओं की प्रॉपर्टी को भी खत्म करेंगे और देश की जनता के लिए कुछ ना कुछ सुविधाएं बनाएंगे।
देखिए, Yogi जी दो सरकार चला रहे हैं। एक बार माफियाओं को, जैसे पहली बार जब मुख्यमंत्री बने तो माफिया सब वेंटिलेटर पर आ गए थे, इस बार वो ख़त्म हो गए।
हम्म
जब दूसरी बार सरकार बनी तो ऊपर चले गए सब। अब माफिया कहीं बचे नहीं, अब माफिया बिल्कुल ख़त्म हो चुका है उत्तर प्रदेश से, एकदम अमन चैन है, अमन चैन है prayagraj, पूरे prayagraj में अमन चैन का वो कभी चला चर, चर्चा चला चाहता, वो ख़त्म हो गया दौर।
अमन चैन है prayagraj में भी। यहाँ पर तो सुने तो बड़ा चर्चा चला करता था। हाँ
अब आज आप आराम से बारह बजे रात मोटरसाइकिल में चले जाइए, अकेले चले जाइए, महिला अकेले चली जाए, कहीं चले, कोई दिक्कत नहीं।
हाँ,
इस समय सबसे बड़ा काम यही हुआ है उत्तर प्रदेश में, सुरक्षा मिल गई भाई, कमाता,
यानी सुरक्षा पर आप लोग देख रहे हैं सबसे बड़ी बात।
हाँ बिल्कुल सुरक्षा मिले, लाइन ऑर्डर मेंटेन है और सब कुछ जनता को यही सबसे बड़ी चीज़ तो यही होनी चाहिए। रोटी कमाता है वो डरता रहता Atiq ahmed ना आ जाए मंगवा ले, फोन ना आ जाए कहीं से। अब इसकी कोई चिंता नहीं बची। जितने माफिया थे पहली सरकार में वेंटिलेटर पर गए और दूसरी सरकार में ऊपर चले गए, अब वो ख़त्म हो गए।
दूसरी सरकार में
दोबारा सरकार बनी बाबा जी की, वो सब चले गए। पूरा पूरा प्रदेश अमन चैन है इस समय।
अरे अखिलेश जी मुख्तार अंसारी के घर जाके पूछ रहे हैं कि Yogi मोदी कब देंगे इंसाफ, आप कह रहे हैं कि हाँ
इंसाफ काहे का इंसाफ तो आप इंसाफ अब ये बताइए, जब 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 सैंतालीस चलवाए थे तो जब सैंतालीस चलवाए थे तो
उनको इंसाफ कम मिलेगा।
हाँ,
प्रकृति भी देखती है ना कि सैंतालीस चलवा रहे थे, बीमार आदमी तो होगा ही ना। अब बीमारी से कोई मर जाए तो उसमें कोई काहे का इंसाफ बताइए। आदमी
यानी अब की बार जनता क्या सोच रही है prayagraj की?
prayagraj की जनता एकदम अमन चैन कर रही है और चार सौ पार करा रही है बिल्कुल। हाँ बिल्कुल।
हाँ भाई साहब, आप तो युवा हैं, युवा तो अखिलेश जी और राहुल जी की तरफ देख रहे हैं। अखिलेश जी कह रहे हैं कि राहुल भैया एक लाख देंगे, खटाखट आएगा बैंक खाते में।
एक लाख हमसे खुद ही ले ले, हम खुद ही उनको एक लाख रुपए देंगे। हम लोग इतना खुद सक्षम है कि एक लाख उनको खुद दे सकते हैं।
हाँ, वो तो कह रहे हैं मोदी जी नौकरी नहीं दे पाए युवाओं को।
मोदी जी इतनी नौकरी दिए हैं, बहुत नौकरी दिए हैं, कभी पढ़ेंगे तभी तो नौकरी पाएंगे।
पढ़ेंगे तभी तो नौकरी पाएंगे।
उनने क्या दिया? बस अपने घर परिवार वालों को नौकरी दिए हैं और किसको दिए हैं बताइए आप लोग।
हाँ,
वही लोग बताएं कि कितनी नौकरी दी है। अपने परिवार के अलावा किसी को आज तक नौकरी नहीं दी है। मोदी जी ने बहुत नौकरी दिया है, बहुत लोग यार, बहुत लोग खुश हैं, इसलिए हम लोग चार सौ पार लाएंगे मोदी जी के लिए, चार सौ पार।
चार सौ पार। क्या भैया क्या लग रहा है युवा शक्ति अब की बार क्या समझ रही है इस चुनाव को?
युवा शक्ति मोदी जी के साथ है, Yogi जी के साथ है, क्योंकि अभी भी Yogi जी युवा ही हैं।
हाँ,
जब Rahul Gandhi युवा अपने आप को समझ सकते हैं और मोदी जी Yogi जी से बड़े हैं वो, और Akhilesh Yadav उनसे एक साल छोटे हैं, वो अपने आप को युवा समझ सकते हैं, तो Yogi आदित्यनाथ जी भी युवा हैं, युवा हैं वो।
हाँ, हाँ, Yogi जी भी युवा हैं। हाँ? क्या विचार है, कह रहे Yogi जी का कुछ विचार, अखिलेश के विचार, क्या आप दोनों को अंतर नजर आता है दोनों में?
सुनिए, अभी क्या है अखिलेश, तब क्या था, एक कलयुग का रास्ता था, अब क्या रामराज, Yogi के आने के बाद राम राज्य आ गया है।
हाँ हाँ,
जहाँ देखे थे कि राम मंदिर के सैन्य कार सेवकों पर गोलियां चलवाई थी, उनकी सरकार थी।
हम्म,
आज इस समय Yogi की सरकार है, फूल बरसाए जाते हैं,
Yogi की सरकार में फूल से वर्षा है क्या भाई साहब?
फूल फूल।
लेकिन कमल इधर आइए, कमल का फूल खिलेगा भी कि कमल का फूल मुरझा जाएगा दोनों लोकसभा में, prayagraj और फूलपुर में?
जी भाई साहब, केवल प्रयाग prayagraj और फूलपुर में ही नहीं, अब की बार चार सौ पार और तीसरी बार मोदी सरकार, ये अटल अटल सत्य है।
हाँ, चार सौ पार, तीसरी बार। हाँ,
ये काम के आधार पे है। हाँ, आदरणीय प्रधानमंत्री ने जो विकास किया है देश का, हम तो देखते हैं कि अभी तक हमने देखा लगातार जो है अपने अपने समय में किसी ने कभी इतना सोचा नहीं था। जो मोदी जी हैं वो साक्षात ईश्वर के अवतार हैं निश्चित तौर पे।
ईश्वर के अवतार हैं।
आप आप ये मान लीजिए कि हमारा देश गर्त में जा रहा था।
अरे तो राहुल के अवतार, राहुल किसके अवतार हैं? राहुल भी तो हैं भैया।
राहुल जी के विषय में हम इतना ही कहेंगे कि राहुल जी अभी उनके पास अभी बहुत समय है, अभी यहाँ मोदी जी लगातार बने रहेंगे।
मोदी बने रहेंगे। देखिए जनता से बात करेंगे। भाई साहब क्या नजर आ रहा है, क्या सोचते हैं आप लोग? आखिर आप लोगों का सबसे बड़ा मुद्दा अगर prayagraj वालों का, इलाहाबाद वालों का मैं जानूं तो मुद्दा क्या है सबसे बड़ा?
मुद्दा क्या है, BJP ने जो अच्छा काम किया है, दो हज़ार चार से दो हज़ार चौदह तक Congress की सरकार रही है। आज यदि इन्होंने ये अब जो सोच रहे हैं पब्लिक के लिए, आज यदि दो हज़ार चार से चौदह तक अच्छी तरह सोचे होते तो आज उनको दिन न देखना पड़ता आज ये। और वो अच्छा काम नहीं किए, मोदी जी आए, मोदी जी ने जनता के बारे में सोचा, इसलिए उनको तिबारा जनता चाह रही और तिबारा प्रधानमंत्री बनेंगे।
अरे गठबंधन नजर नहीं आ रहा आपको?
और चार
गठबंधन मजबूत फेविकॉल का जोड़ लगा है भैया।
गठबंधन चार तारीख को टूट के बिखर जाएगा और ये शहजादे जो है विदेश निकल जाएंगे चार तारीख को।
हाँ, शहजादे,
हाँ, दोनों शहजादे, एक लखनऊ के शहजादे, एक दिल्ली के शहजादे, दोनों लोग चार तारीख को रिजल्ट आने के बाद विदेश निकल जाएंगे तुरंत।
हाँ? कहाँ जा रहे हैं? वो तो कह रहे हैं कि दिल्ली में तो प्रधानमंत्री गद्दी पर राहुल भैया बैठेंगे और यूपी में सत्ताईस में अखिलेश भैया बैठेंगे।
देखिए, मुंगेरी लाल जी के सपने देखना सभी का हक है, लेकिन उनके सपने जो हैं मोतीचूर के लड्डू की तरह चूर चूर हो जाएंगे।
मोतीचूर के लड्डू हैं।
हाँ।
बाबूजी क्या कहेंगे, कैसे देखते हैं? अभी कहा Yogi जी कह रहे हैं कि माफियागर्दी जिस तरीके से खत्म की है उत्तर प्रदेश में, उसी तरीके से जिन्होंने गलत तरीके से लोगों की प्रॉपर्टी कब्जा की है या किसी का प्लॉट कब्जा किया है, उसको भी हम लेंगे, उसको भी हिसाब किताब उसका भी पक्का होगा और उसको भी गरीबों में दिया जाएगा, कुछ ना कुछ संस्थान बनाए जाएंगे।
ये बहुत अच्छी सोच है। और जैसे जो स्टेट की लैंडें हैं जिन जो अभी तक की इन भूमाफियाओं के कब्जे में थी, तो उसको ले आकर के जनहित में जनता के लिए आवास तमाम योजनाओं के तहत जो आते हैं, जैसे अब हम लोगों के लिए अधिवक्ताओं के लिए एक अधिवक्ता भवन का निर्माण किया जा रहा है।
आप अधिवक्ता हैं?
जी जी जी। तो हम लोग यही सोचेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा अधिवक्ताओं के हित में भी काम हो।
अच्छा
दूसरी चीज़ ये कि यह सरकार का जो आर्थिक सुदृढ़ीकरण है, जो आर्थिक विकास की बात आती है, तो यह एक योजना के तहत कार्य करते हैं।
जी सर, जी साहब, आप तो बहुत प्रबुद्ध हैं, मुझसे भी ज़्यादा प्रबुद्ध हैं, आप जानकार हैं, लेकिन क्यों ऐसा है कि अखिलेश जी पर विश्वास नहीं कर रही जनता? क्यों ऐसा है कि Rahul Gandhi पर विश्वास नहीं कर रहे लोग? क्यों ऐसा है कि ममता बनर्जी, अरविंद केजरीवाल, इन लोगों पर विश्वास क्यों नहीं हो पा रहा? मोदी में ऐसा क्या जादू है, क्या उनकी कला है कि लोग उन पर विश्वास कर रहे हैं और इन लोगों पर विश्वास नहीं कर रहे?
आम जनमानस को देखते हुए कार्य करना एक शासक का काम है और अच्छा सुरक्षा देना एक प्रशासक का काम है। यो मोदी सरकार और Yogi सरकार में दोनों चीज़ें हैं। एक हाँ मैटर करती है।
सुरक्षा बड़ी मैटर करती है, मैटर करती है बाबा जी, सुरक्षा बड़ी मैटर कर रही है।
बहुत बढ़िया है, सुरक्षा दे रहे हैं, रक्षा भी कर रहे हैं, विकास भी कर रहे हैं।
अच्छा, तो यानी कि तीनों एक साथ, और वो तीनों भी एक साथ हैं, राहुल जी, अखिलेश जी, अरविंद अरविंद केजरीवाल जी।
हाँ, तीनों एक साथ। इसके पहले तो कुछ नहीं कर पाए, वो अब करेंगे।
इसके पहले तो कुछ नहीं कर पाए, वही अब भी बोल रहे हैं करने के।
कह रहे पहले एक साथ नहीं थे ना भैया, अब एक साथ हो गए हैं।
नहीं, अब तो आपस में खींचातानी हो गई, अब तो और
हाँ?
तब तो तब तो और गड़बड़ होगा, एक दूसरे को खींचेंगे,
अविश्वास हो गया।
हाँ।
गिरेंगे, चले जाएंगे।
अच्छा, यानी बिल्कुल आखिरी सवाल है, क्या लग रहा है आप लोगों को
हाँ।
बस अब की बार मोदी सरकार चार सौ पार।
prayagraj और फूलपुर में
prayagraj फूलपुर में हाँ जमा विपक्षी पार्टियों की जमानत भी जब्त हो जाएगी।
दोनों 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 सीटें आ रही हैं क्या?
दोनों दोनों बहुत बुरी तरह हंड्रेड पर दो सौ परसेंट
दो सौ परसेंट, यानी मुद्दा सुरक्षा का है।
सुरक्षा का है। और मोदी जी ने जो काम किया वो जनता देख रही है, उनके ऊपर सबको विश्वास है।
चलिए देखिए जनता पर, जनता का विश्वास किस पर है, जनता जनार्दन क्या सोच रही है। और मैं इस वक्त मौजूद हूं prayagraj में और दो लोकसभा पर चुनाव होना है, जहां पर एक लोकसभा prayagraj इलाहाबाद लगती है और दूसरी लोकसभा वही फूलपुर की लोकसभा है जिस लोकसभा से Atiq ahmed दिल्ली सांसद बन के पहुंचे थे। लेकिन अब की बार क्या होगा, जनता क्या सोच रही है, चार जून को क्या होने वाला है और पच्चीस तारीख को यहां पर चुनाव भी है। तो जनता की राय आपने सुनी, आप भी इस खबर पर, इस वीडियो पर अपनी राय जरूर रखिए। कैमरामैन अंकित के साथ विनोद शर्मा, prayagraj लोकसभा से।